Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS। और CSAT paper 2 की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज के अंदर आज का हमारा टॉपिक रहेगा DATA INTERPRETATION। Yes, DATA INTERPRETATION important topic है। देखिए, अगर हम प्रीवियस ईयर का एनालिसिस करते हैं तो देखिए DATA INTERPRETATION के अंदर से मैं कहूँ 2015, 16, 17 के अंदर कोई क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आया हुआ था, ठीक है। 17 तक कोई क्वेश्चन एग्जाम में नहीं था, बट 18 के अंदर, 18 के अंदर ऑलमोस्ट 10 क्वेश्चंस किसके थे? DI के थे। ओके, अब 19 के अंदर फिर कोई क्वेश्चन नहीं था, पर 20 के अंदर एक क्वेश्चन DI थी का था, ठीक है। That means what कि, अ, यूपीएससी है, कुछ भी आ सकता है। That means कि हम ये नहीं कह सकते कि DATA INTERPRETATION के क्वेश्चन नहीं आएंगे। ऐसा भी हो सकता है कि 5 से 10 क्वेश्चन DATA INTERPRETATION पे आ जाए, ठीक है, और ऐसा भी हो सकता है कि एक भी क्वेश्चन ना आए। तो इसलिए आप इसको स्किप तो नहीं कर सकते, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, कुछ डिफिकल्ट नहीं है, जस्ट आपको, अ, जो डाटा है, डाटा जो है उसको इंटरप्रेट करना आना चाहिए कि हाँ जी, अगर पिक्टोरियल फॉर्म के अंदर मेरा डाटा आ जाता है, लाइक, अ, line graph आ जाता है या टेबल आ जाती है, पाई आ जाता है, तो उसको मैं कैसे यूज़ करूं, बस इतना सा ही है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करेंगे 2018 के, और जो 20 में DI आई हुई थी उसको डिस्कस करेंगे। ओके, सो स्टार्ट कर रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जिन्होंने प्रीवियस ईयर सीरीज़ को रजिस्टर नहीं किया है, ये जो एक कोर्स है जिसके अंदर टोटल 37 लेक्चर्स हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, तो जिसके लिए कोई भी आपको कॉस्ट नहीं पे करनी है। इसके अलावा, अ, हर एक लेक्चर के साथ में एक टेस्ट अवेलेबल है, सो that कि जो भी टॉपिक आप प्रीवियस ईयर का कर रहे हैं तो एक 20 क्वेश्चंस का अगर आप टेस्ट साथ के साथ अटेम्प्ट कर लेते हो तो उससे खुद का कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है कि हाँ जी ये टॉपिक मेरा हो गया है। ओके, तो आ, इसके लिए कुछ नहीं करना, डिस्क्रिप्शन में मैं आपकी प्रीवियस ईयर, आ, क्वेश्चन पेपर की एक लिंक गिवन है, आपने उस लिंक पे अपने आप को रजिस्टर करना है। उसके बाद में आप पोर्टल से सारे लेक्चर आपको अवेल कर सकते हो। ओके, यस, तो स्टार्ट कर रहे हैं हम। फर्स्ट क्वेश्चन है, स्क्रीन पे देखिए क्या है। यस, देखिए क्या है यहाँ पे आपके पास में, कह रहे कि द फॉलोइंग 3 आइटम्स। यहाँ पे अब अपने पास में एक जो DI दी हुई है उस DI के अंदर, यस, जो आपके पास में DI गिवन है, अब इस DI के अंदर क्या है, आपके 3 क्वेश्चंस गिवन है। Yes, there are 3 questions based on this DI। तो जब भी DI पे बेस्ड क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले जो डायरेक्शंस गिवन होती है उनको आपने केयरफुली रीड करना है। उसके बाद, उसके बाद हमने जो क्वेश्चन गिवन है उसको सोल्व करना है, क्योंकि अगर जब तक हमें डायरेक्शंस क्लियर नहीं होंगी तब तक आप उसको नहीं सोल्व कर सकते हो, ठीक है ना। अभी आज की क्लास से ही आपको इतना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाना है कि हाँ जी अगर DI पे बेस्ड क्वेश्चन आता है तो हम कर लेंगे। ओके, देखिए तो सबसे पहले क्या है, the following three items based on the graph given below. यहाँ पे एक ग्राफ आपके पास में गिवन है, क्या शो कर रहा है ये, import of three different type of steel over a period of six month. Six months के टाइम पीरियड के अंदर डिफरेंट टाइप ऑफ स्टील का इंपोर्ट की वैल्यू शो कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ग्राफ देखते हैं। अब ग्राफ के अंदर क्या है आपके पास में, यहाँ पे जनवरी से लेके जून तक का डाटा गिवन है। अब ये bar graph यहाँ पे है हमारे पास में। bar graph रिप्रेजेंट क्या कर रहा है, यहाँ पे एक ही मंथ के लिए तीन बार शो हो रही हैं, थ्री बार्स हैं। फर्स्ट बार रिप्रेजेंट जो ब्लैंक बार है, this one, this represent coil, ठीक है। ये जो बार है हमारी second bar, this represent sheet, and the third one जो चेक की फॉर्म में है, this represent scrap. Okay, clear. अब ये आपके पास डाटा जो है वो थाउजेंड्स के अंदर है, thousands of ton imported, and there is the cost for coil is three twenty dollar, sheet two fifty six dollar and for scrap this is one seventy five dollar. Okay, yes. तो नेक्स्ट अगर हम देखें यहाँ पे तो क्वेश्चन क्या है, हाँ जी क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन है आपके पास में by how much, by how much measured in thousand of tons did the import of sheet steel exceed import of coil steel in the first three months. First three months के अंदर अगर हम देखें तो क्या कह रहे हैं कि स्टील और कोयल के जो इंपोर्ट है उनका आपको क्या फाइंड आउट करना है, डिफरेंस फाइंड आउट करना है। सिंपल, एक्सीड कह रहे हैं ना, कितना एक्सीड कर रहा है, दैट मींस कि डिफरेंस फाइंड आउट करना है। तो आप देखो अगर हम बात करते हैं शीट की, तो सबसे ज्यादा जरूरी है कि बड़ी केयरफुली आपने इसको देखना है कि हाँ जी डाटा कहाँ पे। तो शीट की है, है ये देखो कितना है फोर्टी। जनवरी के अंदर अगर हम देखें तो कितना है, हाँ जी फोर्टी। अगर हम फरवरी के अंदर देखते हैं तो फेब के अंदर आप यहाँ पे देख रहे हो जो डाटा है वो कहाँ तक जा रहा है, देखो कितना बन रहा है thirty seven, thirty six and thirty eight के बीच में thirty seven, yes this is thirty seven. अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं डाटा को थोड़ा सा और लेके जाते हैं, this is thirty six. Okay, total कितना हो गया ये आपके पास, हाँ जी सात और छः तेरह ही हो गया, hundred and thirty. Clear, this is for sheet, import of sheet steel. Okay, now come on the coil. Yes, अगर हम कोयल की बात करें तो कोयल कौन सा है, ये है। अब इसको देखो ये कितना है थर्टी, Okay, अब यहाँ पे आते हैं, this is 31 and this one is 33। Okay, total कितना हो गया आपके पास में 94। सो डिफरेंस यहाँ पे आपके पास कितना आ गया, difference is 19। 113 minus 94, this is 19। तो ये है किसमें 19 टन थाउजेंड्स, ठीक है, थाउजेंड टन्स के अंदर है डाटा आपके पास। So answer will be C. अब बताइए अगर इस तरह का कुछ आएगा कर लेंगे ना, स्किप तो नहीं करना, इतना मुश्किल नहीं है कि हाँ जी हम इसको स्किप करें, स्किप करने का तो सोचो ही मत आप, ठीक है ना। तो अगर थोड़ा थोड़ा भी पढ़ के जाओगे ना तो लेवल जो है CSAT का इतना हाई नहीं आता कि हाँ जी नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। तो हमने करना क्या है, एटलीस्ट प्रीवियस ईयर के सारे के सारे क्वेश्चंस आप देख लो, 5-6 साल के जितने भी हैं, ठीक है, सारे क्वेश्चन आप देख लो, देखो कि हाँ जी किस टॉपिक में से क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं उसकी थोड़ी ज़्यादा प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। हाँ जी नेक्स्ट देखिए, देखो सेम DI है। अब यहाँ पे आगे डाटा क्या है, what was the approximate total value in dollar of sheet steel imported over the 6 months. अब शीट की स्टील की बात कर रहा है, स्टील जो है कौन से की शीट, ठीक है। अब अगर हम शीट की बात करें तो शीट का 3 का तो हमने अभी डाटा देखा ही था, अभी हमने डाटा चेक किया है, कितना था आपके पास, this was 40 and this was 37, this is 36, okay ये तो सेम ही है 36, देन ये दोनों कितने हैं आपके पास 34 प्लस 34, ओके टोटल करेंगे, टोटल आ जाएगा आपके पास में 217, ओके यस, कितना है टोटल आपके पास 217 का टोटल आ गया। अब ये क्या है, हाँ जी जो हमारा डाटा है ये क्या है 217,000 ऑफ टन। और यहाँ पे क्या है, the figure in the bracket indicates the average cost per ton. क्या है ये, पर टन, ठीक है ना। तो कॉस्ट गिवन है, हमें यही तो बताना है कि हाँ जी टोटल वैल्यू कितनी होगी डॉलर के अंदर। तो टोटल वैल्यू कितनी हो जाएगी, मल्टीप्लाई कर देंगे, yes total value will be 217 into sheet पे देखिए कितना है 256 dollar, so you will multiply it by 256। अब इसको आप जब मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, this will be near by 55,000। Okay, so value आ जाएगी 55,000 के आसपास की वैल्यू है ये, तो आंसर आ जाएगा आपके पास में। एग्जैक्ट वैल्यू आप चेक कर लेना, ठीक है, this is approximate value.
Okay, अब यहाँ पे अप्रोक्सीमेट ही पूछा गया, एग्जैक्ट नहीं पूछा गया, क्योंकि अगर हम एग्जैक्ट देखेंगे तो ये एंड में टू आना चाहिए, ठीक है ना, क्लियर। तो अगर हम एग्जैक्ट देखते हैं तो वैल्यू में क्या आ जाएगा यहाँ पे टू, बट ऑप्शंस के अंदर क्या है, ऑप्शन के अंदर अप्रोक्सीमेट वैल्यू ही गिवन है और क्वेश्चन में पूछा भी आपसे अप्रोक्सीमेट ही गया है, इसलिए क्या करेंगे हम आंसर सी कर देंगे। ओके, यस, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, what was the approximate ratio. Again approximate है, ठीक है, ध्यान रखना, approximate ratio of sheet steel and scrap steel imported in first three months. हाँ जी, फर्स्ट थ्री मंथ्स के अंदर आपको बताना है ratio between the import of sheet steel and scrap steel, sheet and scrap ratio क्या होती है एक तरह से, हाँ जी, रेशियो क्या होती है आपके पास में, एक तरह से जो फ्रैक्शन में value that is the ratio. Okay, अगर मान लो मेरे पास में एक वैल्यू है थ्री बाई टू, ठीक है, अगर मैंने इसको रेशियो में लिखना है तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, थ्री रेशियो टू। ओके, अब यहाँ पे अपने पास में जो वैल्यूज गिवन है उसको हम देखते हैं। तो यहाँ पे अगर हम शीट स्टील की बात करें तो शीट स्टील का हम फर्स्ट क्वेश्चन में ऑलरेडी कर चुके हैं, this is forty, thirty seven and thirty six. तो ये वैल्यू क्या आ गई थी आपके पास में, हंड्रेड एंड थर्टीन आया था। अब हम बात करते हैं स्क्रैप की, तो स्क्रैप देखो, स्क्रैप यहाँ पे देखिए क्या है वैल्यू अपने पास में, this is thirty two, this is thirty four and this is again thirty two. Thirty two, thirty two, thirty four कितना हो गया आपके पास में, नाइन्टी एट हो गया, ठीक है। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में, नाइन्टी एट। ओके, जब आप इसको डिवाइड करोगे तो वैल्यू किसमें आएगी, आपके पॉइंट्स में आएगी। तो रेशियो यहाँ पे आपकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आएगी, पॉइंट में कुछ वैल्यू आएगी। अगर मान लो मैं कहती हूँ यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, कुछ स्टूडेंट्स को रेशियो के अंदर डाउट आ जाता है कि पॉइंट्स में कैसे आ गया है, ठीक है। जैसे मान लो ये three point three ratio two है, ठीक है, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं बच्चे, ठीक है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो। टू से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, zero point, sorry this is one point five ratio one. Means कि पूरे का पूरा डिवाइड करने के बाद में जो आपके पास में वैल्यू आती है उसके साथ में रेशियो क्या आ जाएगी, वन। ओके, तो यहाँ पे आपके पास में अगर हम देखें तो वैल्यू क्या आ जाएगी, वन पॉइंट टू कुछ आ जाएगी। एग्जैक्ट तो आ ही नहीं रही, पॉइंट में वैल्यू आ रही है, पॉइंट में वैल्यू आ रही है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि क्या आ जाएगा आंसर अपने पास में, one ratio two, one point two ratio one. Okay, so answer will be B.
क्लियर? इसमें कंफ्यूज नहीं होना, कई बार ये गिवन ही इसलिए कि हाँ जी आपको थोड़ी कंफ्यूजन हो, अदरवाइज यहाँ पे ये भी हो सकता था 113 रेशियो 98, ठीक है ना। जस्ट कंफ्यूजन के लिए ही गिवन है, तो हमने ध्यान रखना है कि अगर इस तरह से पॉइंट्स में रेशियोज गिवन होती है तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, पहले आप उसको डिवाइड करो, जो वैल्यू आएगी वो रेशियो 1 आ जाएगा। ओके, यस, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास में, अगेन दूसरा ग्राफ आ गया आपके पास, line graph है। That means कि line graph ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन रहा है ना। यहाँ पे पहले था आपके पास में, अ, bar graph आ गया था, अभी आपके पास line graph आ गया। That means कि दोनों करने हैं आपने अच्छे से। ओके, क्या है, consider the graph, which one of the following statement is not correct. हाँ जी, क्या कह रहे हैं, not correct with reference to the graph given above. तो यहाँ पे देखो ग्राफ ये गिवन है आपके पास, क्या है ग्राफ के अंदर, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये है अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। There are two lines and this dark line is representing what, actual progress of the work, and this dotted line represent the expected pro-, progress. Okay, and this is what, percentage of work, this is percentage of work. ठीक है, परसेंटेज ऑफ वर्क गिवन है आपके पास में 0%, 25%, 50%, 75% and 100%। Okay, now the statement is what, on 1 June the actual progress of the work was less than the expected. हाँ जी, जून, ये जून है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जून की अगर हम बात करते हैं, this is the actual, this is the expected, and here you can see the actual progress is less than the expected, that means this is correct. Okay, अब सेकंड क्या है, the actual rate of progress of work was greatest during the month of August. Correct, जो एक्चुअल रेट ऑफ प्रोग्रेस है वो अगस्त में, अब यहाँ पे ये अगस्त का मंथ है, अब इस मंथ में आप देखिए कि एक्चुअल यहाँ पे देखो, यहाँ से एकदम से ग्रोथ रेट बढ़ गई है, ग्रोथ, तो यहाँ पे क्या आ गया आपके पास में कि progress of work was greatest है। यहाँ पे सभी में देखो पहले धीरे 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 बढ़ रहा था, फिर यहाँ पे एकदम से बढ़ गया, ठीक है। That means what कि ये भी करेक्ट है। डन। नेक्स्ट देखो, the work was actually completed before the expected time. कह रहे एक्सपेक्टेड टाइम से पहले काम कंप्लीट हो गया, कंप्लीट हो गया, that means कि जब 100% हो गया that means कि वर्क हैज बीन डन। तो यहाँ पे देखिए 100% कब हो गया, एक्सपेक्टेड कब था, यहाँ तक था, मीन्स सितंबर तक एक्सपेक्टेड था, बट ये कंप्लीट कब हो गया, अगस्त में ही कंप्लीट हो गया। That means what कि एक्सपेक्टेड, अ, टाइम से पहले वर्क कंप्लीट हो गया। ओके, तो ये भी करेक्ट है। डन, तीनों करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं, during the period from 1 April to 1 September at no time was actual progress more than the expected. कह रहे कभी भी एक्चुअल एक्सपेक्टेड से ज्यादा नहीं है, ये ये कह रहा है। बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो एक्चुअल है ये This is more than the expected, that means this is wrong. But यहाँ पे आपके पास पूछा क्या गया है, नॉट करेक्ट, सो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी। हाँ जी, क्लियर। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई भी डाउट आता है, माइनर सा भी डाउट आता है, in that case you can comment in the comment section. Okay, yes, next question देखते हैं हम। अगेन line graph है, क्या है आपके पास line graph के अंदर? करें consider the graph in which the birth rate and death rate of a country are given and answer the two items follow. यहाँ पे देखिए क्या है, looking at the graph it can be inferred from 1990 to 2010. This is 1990 and this is 2010. Okay, अभी है क्या ग्राफ पहले वो समझिए। पहले क्या गिवन है आपके पास में, these are the years given 1970 to 2000 and this is the birth and death rate per thousand. Per thousand the dotted line represent the death rate and the dark line represent the birth rate. Okay, now given that population growth rate, अब यहाँ पे सबसे पहले पॉपुलेशन ग्रोथ रेट हमने देखनी है, तो पॉपुलेशन ग्रोथ कैसे होएगी? हाँ जी, अगर बर्थ रेट ज्यादा है, बर्थ रेट ज्यादा है, डेथ रेट कम है, डेथ रेट अगर कम है और बर्थ रेट ज्यादा है तो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट इसका मतलब बढ़ रही है, ठीक है। अगर अपोजिट है that means कि डिक्रीज हो रही है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया आपसे कि 1990 से 2010 तक, 1990 से 2010 तक अगर हम देखें, ठीक है, तो यहाँ पे देखो कि पहले क्या हो रहा है कि डेथ रेट आपके पास में कम है, डेथ कम हो रही है, डेथ रेट कम है, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या हो गया, ये स्टेबल हो गया, स्टेबल हो गया, डन। बट यहाँ पे देखो जो बर्थ रेट है, बर्थ रेट क्या है, कम हो रही है, बर्थ रेट कम है, कम ही होती जा रही है धीरे धीरे, ठीक है। बट यहाँ पे ये देखो ये स्टेबल है, that means what कि बर्थ रेट तो कम हो रही है, बर्थ रेट कम हो रही है और डेथ रेट स्टेबल है, डेथ रेट स्टेबल है, बर्थ रेट कम हो रही है। That means what कि जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे आपके पास में, बी आ जाएगा। अब अगर यहीं पे आपके पास गिवन होता कि आपके पास 2000 से 2010, ठीक है ना, तो उस केस के अंदर हम थोड़ा सा ये कह सकते थे कि ऑलमोस्ट रिमेन सेम, और यहाँ पे होता है अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट यहाँ पे अप्रोक्सीमेट नहीं गिवन है। अगर यहीं पे होता ना कि हाँ जी जस्ट रिमेन स्टेबल या कुछ भी इस तरह से कि अप्रोक्सीमेशन का हमारे पास में होता तो उस केस के अंदर सी आंसर हो जाता है। ये काफी बच्चों को कंफ्यूजन है इसके अंदर कि सी आंसर आएगा या बी आंसर आएगा, ठीक है। बट यहाँ पे आपके पास में आप प्रोबेबिलिटी नहीं ले सकते हो, ठीक है ना। वो कह रहा है रिमेन स्टेबल, बिल्कुल स्टेबल है, बिल्कुल स्टेबल तो हमें यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही ना, जस्ट ये स्टेबल है बट इसमें थोड़ा सा चेंज आ रहा है, डन। सो क्या आएगा आपके पास में, बी आंसर आएगा, नॉट सी। यस, नेक्स्ट देखिए, सेम DI है, क्या है आपके पास, कह रहे हैं कि, uh, with reference to the above graph consider the following statements considered 1970 as the base year. 1970 को बेस ईयर लेना है आपने, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, पॉपुलेशन हैज स्टेबलाइज्ड आफ्टर 35 ईयर। कह रहा है 35 ईयर के बाद में पॉपुलेशन स्टेबलाइज हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास रेट गिवन है, डेथ रेट गिवन है आपके पास में, ना कि एग्जैक्ट वैल्यू गिवन है। दैट मीन्स कि हम यहाँ पे पॉपुलेशन को स्टेबलाइज नहीं कह सकते। बट हाँ, यहाँ पे आप देखो कि जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा है तो धीरे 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 स्टेबलाइज होने की कोशिश हो रही है। 70 से लेके 35 इयर्स के बाद कितना हो जाएगा, अगर हम 35 की बात करें 2015 तक, तो क्या हो जाएगा, स्टेबलाइज हो जाएगा। क्या स्टेबलाइज हो जाएगा, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट स्टेबलाइज हो जाएगी, ना कि पॉपुलेशन स्टेबलाइज हो जाएगी। ओके, सो ये करेक्ट है। Death rate fallen by 10% in the first 10 year. हाँ जी, कह रहा है फर्स्ट 10 ईयर के अंदर डेथ रेट 10% कम होंगे। हाँ जी, फर्स्ट 10 ईयर अगर हम देखें, फर्स्ट 10 ईयर के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे देखो, अब death rate has fallen by 10% in first 10 year. अगर 90 से 70 से लेके 80 तक अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे देखो ये कितना है आपके पास में, दिस इज 21, और ये अगर हम देखें तो ये अपने पास में कितना है, हाँ जी, birth rate this is, uh, near by 26, sorry 28 हो गया ना, 28 के नियर बाई है, ठीक है। ये 28 है, ये 21 है, दैट मीन्स कितना हो गया आपके पास में, 7 का डिफरेंस हो गया। तो कितना ग्रोथ रेट यहाँ पे फॉल हुआ है, ठीक है। पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, ग्रोथ यहाँ पे, सॉरी डेथ रेट कह रहे हैं, I am sorry, this is death rate not growth rate. मैं ग्रोथ रेट कैलकुलेट कर रही हूँ, डेथ रेट है ये। क्या है देखो, फर्स्ट तो क्लियर है, फर्स्ट में तो किसी को कोई भी डाउट नहीं है, ग्रोथ रेट स्टेबलाइज हो रहा है 35 इयर्स के बाद में। सेकंड क्या है, death rate, death rate has fallen by 10% in the first 10 years. Death rate कह रहा है, तो फर्स्ट 10 ईयर के अंदर अगर हम डेथ रेट देखें तो 70 के अंदर कितना है डेथ रेट, दिस इज 25, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम देखते हैं 80 के अंदर, तो 80 के अंदर ये कितना है आपके पास में, 21, ठीक है, 21 है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो डेथ रेट की कितना हो रहा है आपके पास में, अगर हम डिक्रीज की बात करें तो कितना डिक्रीज हुआ है, 25 से 25 से 21 डिवाइडेड बाई 25 करेंगे इसको, ठीक है। तो ये कितना हो गया आपके पास में, this is 4 by 25 into 100, 16%। कितना डिक्रीज हुआ है? 16%। बट ऑप्शन में क्या गिवन है? Death rate has fallen by 10%, but death rate is actually fallen by 16%, so this is wrong. ये रॉन्ग हो गया आपके पास। Birth rate has stabilised after 35 years. 35 year, अगर 90 70 के बाद 35 की अगर हम बात करें तो देखो बर्थ रेट ये है, ये धीरे धीरे करके स्टेबलाइज होता जा रहा है, ठीक है ना। तो ये अपने पास में ये भी ट्रू है। सो, क्या आ जाएगा आपके पास? फर्स्ट, ये है आपके पास second and fourth is correct, so option D is the correct answer. Clear? हाँ जी, बोलो, किसी को कोई भी डाउट हो इसके अंदर? हाँ जी, अगर कोई डाउट आता है, मैं बार बार कह रही हूँ, you can comment in the comment section without any hesitation. Okay, तो ये अपना क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन एक और डीआई, ये सारे के सारे डीआई 2018 के। अब आप देख सकते हो 2018 के अंदर कितने सारे क्वेश्चन आए हुए थे डीआई बेस्ड। अब देखिए, the manufacturing cost and projected sale of a product are shown in figure A and B. A and B दो फिगर है, ये क्या है? नंबर ऑफ पीसेस मैन्युफैक्चर्ड, ये मैन्युफैक्चर्ड है, and this is the cost of production in lakhs, this is the production cost. Okay, and the second graph shows the number of pieces sold, ये मैन्युफैक्चर है, this is sold and this is the selling price per piece, ये पर पीस है आपके पास में। ओके डन। अब यहाँ पे देखिए क्या है, कह रहे the manufacturing cost and projected sale for the product are shown in the figure A and B respectively. What is the minimum number of pieces that should be manufactured to avoid a loss? कह रहा लॉस को अवॉइड करने के लिए मिनिमम कितने पीसेस उसको, अ, यहाँ पे, अ, कह रहा है कि मैन्युफैक्चर करने पड़ेंगे। ओके, तो अब देखो अगर मान लो, हाँ जी, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो जब हम अगर प्रॉफिट लॉस की बात करते हैं तो प्रॉफिट क्या होता है अपने पास में, हाँ जी प्रॉफिट क्या हो गया अपने पास में, यस एस पी माइनस सी पी, ठीक है, और ये जो है ये क्या होना चाहिए, this should be greater than zero. Okay, अगर ग्रेटर देन जीरो है दैट मीन्स कि प्रॉफिट है, if this is equal to zero that means कि नो प्रॉफिट नो लॉस है। यहाँ पे क्या कह रहा है कि avoid a loss, avoid a loss that means कि SP should not be less than, SP जो है वो सीपी से कम नहीं होना चाहिए। ओके, अब देखो अगर हम बात करते हैं 1000 की, पहले 1000 पे देखते हैं, 1000 की, तो यहाँ पे कॉस्ट कितनी आ रही है, दिस इज 6 लाख, ठीक है, 6 लाख कॉस्ट आ रही है आपकी कितनी, 1000 प्रोजेक्ट की, 1000 पीसेस की पीस, अ, कॉस्ट कितनी है, 6 लाख, ठीक है, दैट मीन्स कि वन पीस का जो वन पीस है, ठीक है, वन पीस की कॉस्ट कितनी पड़ेगी, मैन्युफैक्चर कॉस्ट कितनी पड़ेगी आपके पास में, 6 लाख डिवाइडेड बाय 1000, हाँ जी 600। अगर हम यहाँ पे देखें तो अपने पास में 1000 का यहाँ पे देखो एसपी कितना आ रहा है, हाँ जी 400, छह सौ रुपए की जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट पड़ रही है, अगर हम उसको 400 का सेल करते हैं, इन that case क्या होगा, प्रॉफिट होगा लॉस होगा, ऑब्वियसली लॉस होगा। That means कि 1000 नहीं ले सकते, ठीक है। अभी ये मैंने आपको समझाया, बट यहाँ पे अगर ऑप्शन में 1000 नहीं है तो इसको लेने की जरूरत नहीं थी आपको, ठीक है। आप डायरेक्टली 2000 से शुरू कर सकते थे, बट एक बार समझना जरूरी है कि हाँ जी कैसे फाइंड आउट कर रहा है वो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब लेते हैं हम दूसरा केस। दूसरे केस के अंदर लेते हैं 2000। 2000 अगर हम लेते हैं तो 2000 पे कॉस्ट कितनी है, सेवन लाख, सेवन लाख है। That means कि एक पीस की कॉस्ट कितनी पड़ रही है हमें, हाँ जी साढ़े तीन सौ रुपये पड़ रही है। Seven lakh divided by two thousand, done. उसके बाद में अगर हम 2000 के अंदर देखते हैं तो ये देखो 2000 पे प्राइस कितना आ रहा है पर पीस, 350। 350 मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, 350 ही उसका सेलिंग प्राइस है। That means what, no profit no loss. So minimum number of pieces that should be manufactured to avoid the loss is 2000 pieces. Okay, so answer will be 2000. Done, clear? Yes. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगेन आपके पास में एक line graph गिवन है, लाइन तो अच्छे से कर लीजिए आप, ठीक है। क्या कह रहा है, average hourly earning, average hourly earning per year E of the workers in a firm are represented in the figure A and B. दो फिगर आपके पास में गिवन है। अब यहाँ पे आवरली ई वैल्यू क्या दे रखी है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, 2013, 14, 15, 16, 17 ये ईयर्स है, दिस इज द अर्निंग। अब यहाँ पे देखो 2013 में कितनी है, 20, 14 में 25, ठीक है, 15 के अंदर 30, यहाँ पे देखिए 35, 16 के अंदर और 17 के अंदर कितनी है आपके पास में 40। डन। अगर हम दूसरे की बात करें तो दूसरे के अंदर भी क्या है, 13 के अंदर कितनी है 20, यहाँ पे कितनी थी 13 में 20, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, दिस इज 30 के अंदर 20 थी, इसमें कितनी है 25, ये है 30, दिस इज 35 एंड 40। अब कंपेयर करते हैं, ठीक है। अब देखो ये कितनी है 13 के अंदर 20, ये भी 20 था, 14 में कितनी है ये 35, सॉरी 25, 25 है, this is 30, this is 35 and this is 40। Clear? तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि दोनों के अंदर ना जो वैल्यूज है वो सेम है। That means कि जो ई की वैल्यू है वो बिल्कुल सेम है, दोनों ग्राफ सेम है, ठीक है ना। अब यहाँ पे अब ऑप्शंस पे जाते हैं। यहाँ पे देखो क्या कह रहे हैं, वैल्यू हाँ, values of E are different. अभी मैंने आपको बताया दोनों की वैल्यू क्या है, सेम है, तो डिफरेंट कैसे कह देंगे, this is wrong. Ranges, I the difference between the maximum and minimum of E are different. हाँ जी, मैक्सिमम और मिनिमम का डिफरेंस कह रहा है, रेंजेस डिफरेंट है। मैक्सिमम कितना है, 40, ठीक है, मिनिमम कितना है, 20, difference is 20, here 40 and this is 20, तो कितना है आपके पास में, ये 20 है ना, ठीक है, तो डिफरेंस कितना आ गया आपके पास में, 20, दैट मीन्स कि this is same. Okay, so ये भी आपके पास में क्या हो गया, wrong. Slope of graph are same. देखिए अब हमने यहाँ पे देखा कि सारा कुछ सेम है, तो स्लोप यहाँ पे क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। अगर वैसे अगर हम देखें तो यहाँ पे देखो फर्स्ट के केस में स्लोप क्या बनेगा, अगर हम फर्स्ट का स्लोप देखते हैं इसका, तो स्लोप क्या है आपके पास में, 25 minus 20 divided by 14 minus 13, 2014, एक साल का डिफरेंस आ रहा है, तो यहाँ पे ये आ गया 2014 में से 13 को माइनस किया हमने, this is 5। Okay, in this case also the slope will be कितना आ जाएगा, this is 25 minus 20 divided by 2014 minus 2013, that means again 5। दोनों का स्लोप सेम है, कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं थी, जस्ट एक बार आप लोगों के अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं आपको समझा रही हूँ। तो दोनों का स्लोप क्या है, सेम है, तो ये आपके पास में करेक्ट आंसर आ गया, ठीक है। एक बार फोर्थ भी समझा देती हूँ, ऑप्शन में क्या है, क्या है, rates of increase in E E are different, rate in different है, तो यहाँ पे आप देख रहे हो सारा तो सेम है, तो रेट डिफरेंट कैसे हो जाएगा, तो ये भी आपके पास में क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। यस, क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, there are two graphs, again line graphs है, क्या गिवन है, ये है consider the following graphs, the curves in the graph indicate different age group in the population of two countries A and B over a period of few decades. Okay, जो line graph है यहाँ पे जो कर्व है वो शो कर रहा है, क्या शो कर रहा है यहाँ पे आपके पास में, the different age group in the population of two countries A and B. Now देखिए आप, ये है आपके पास में जो डार्क लाइन है, सॉलिड लाइन है, this solid line representing less than age group 15। Okay, this dotted line, this dotted line shows the age group of 15 to 64 and this one is representing the age group of 64 plus. Okay, clear in the both graphs. Now with reference to the above graph, which of the following are the most logical and rational references that can be made? First देखते हैं, देखो यहाँ से आप देख सकते हो फर्स्ट क्या है, ये अपने पास में जो है ये वर्किंग ग्रुप है, वर्किंग ग्रुप है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो क्या गिवन है, कह रहा है कि over the last two two and half decades the dependency ratio for the country B has decreased. Correct, जो बी है, बी की डिपेंडेंसी रेशियो क्या है, डिक्रीज हो रही है। अब यहाँ पे देखो आप, हाँ जी, यहाँ पे जो डिकेड्स है इसके अंदर ये है डिपेंडेंसी रेशियो। अगर हम चेक करें तो यहाँ पे क्या होता है डिपेंडेंसी रेशियो, सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि डिपेंडेंसी रेशियो होता क्या है। Dependency ratio is equal to what, कि ये जो है आपके पास में the value of the age group of 15 to 64, that means कि जो वर्किंग फोर्स है, ठीक है, working force divided by the dependent, dependents, that means कि less than 15 and more than 64। Okay, तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये अगर हम देखें तो ये क्या है, बी का लेस है, बिल्कुल करेक्ट है। तो ये क्या है, the over the last two and half decades the dependency ratio of the country B has decreased. Yes, definitely we can see here. Okay, next, by the next end of the next 2 years and half decades the dependency ratio of country A will be much less than the country B. एक ही कह रहा है कि बहुत ज्यादा कम है, तो अब यहाँ पे देख रहे हो एक ही कम का है, एक ही तो ज्यादा है। अगर हम ये फाइंड आउट करते हैं नेक्स्ट के अंदर तो एक ही डिपेंडेंसी रेशियो क्या है, ज्यादा एज कंपेयर टू बी। और ये क्या कह रहा है, A will be much less, तो ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। ओके, थर्ड देखते हैं, in the next 2 decades the workforce, next 2 decade अगर हम देखते हैं तो कह रहा है कि the workforce relative to its total population will increase in country B as compare to A. अगर कंट्री बी की ज्यादा है, कह रहा है एज कंपेयर टू ए, तो यहाँ तक आप देख रहे हो कि यहाँ तक तो बढ़ रहा था, ठीक है, बाद में क्या हुआ, ये कम हो गया, ठीक है, और ये डिपेंडेंसीज इसकी ये वाली हमारी थोड़ी सी इंक्रीज हो गई है। That means कि यहाँ पे अगर हम कंपेयर करते हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ पे फाइंड आउट करते हैं कि work force related to total population, तो यहाँ पे जो है वो कंपैरेटिवली अगर यहाँ से हम देखें तो यहाँ से देखो ये बढ़ रहा है, ठीक है, और ये दोनों कम है, तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि बी का जो वर्क फोर्स है, बी कंट्री का जो वर्क फोर्स है, this is increased as compare to country A, so this third one is also correct. So answer क्या आ जाएगा आपके पास में, 1 and third. Yes, this is 1 and third is correct. Okay, clear, कोई डाउट इसके अंदर? सिंपल था, जस्ट आपको रीड करना आना चाहिए ग्राफ और कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट देखिए, यस, दिस इज 2020 क्वेश्चन। 2020 के अंदर जो क्वेश्चन आया था, अगेन बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, यहाँ तो टेबल पे ही आया हुआ है, ये 2020 का क्वेश्चन है। इससे पहले मैंने आपको जितने भी क्वेश्चन करवाए those were from two 2018 18 के क्वेश्चन थे। ओके, सो हम कितने भी क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हाँ जी एग्जाम में कितने भी आ सकते हैं क्वेश्चन। ओके, अगर आप लोगों को लग रहा है कि हाँ जी DIs हम इजीली कर पा रहे हैं, सारे क्वेश्चन इस तरह के अगर आ जाते हैं तो हम इजीली कर लेते हैं, देन वेल एंड गुड, ठीक है। कुछ, अ, DI के क्वेश्चन आपके टेस्ट के अंदर गिवन है, आप टेस्ट अटेम्प्ट कर लीजिए, उससे थोड़ा और कॉन्फिडेंस आपका बिल्ड हो जाएगा। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है then micro course of DI आप ले सकते हो, ठीक है ना। DATA INTERPRETATION, उसके अंदर अगर आपको टेबल में प्रॉब्लम आ रही है टेबल ले सकते हो, line graph में प्रॉब्लम आ रही है line graph के ऊपर based questions as well as videos, जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है उतना आप परचेज कर सकते हो। ओके, यस, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक अवेलेबल है, क्योंकि स्मार्ट स्टडी जरूरी है। अब कुछ स्टूडेंट्स को ऐसा होता है कि हाँ जी मुझे प्रॉब्लम आ रही है, अ, CSAT के एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए, तो मैं क्या करूँ, कंप्लीट कोर्स लूँ। कंप्लीट कोर्स के लिए क्यों दस पंद्रह हज़ार रुपये हमने खराब करने, ठीक है ना। आप पहले सिलेक्टिव टॉपिक्स चूज करो सिलेबस के अकॉर्डिंग, प्रीवियस ईयर का, अ, पूरा एनालिसिस करो, ठीक है। उसके बाद में आप देखो कि हाँ जी किन किन टॉपिक्स में से मैक्सिमम क्वेश्चंस आए हुए हैं और हर बार क्वेश्चन पूछे गए, क्योंकि क्वालिफाइंग है, आपको एक एक टॉपिक प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है। आप ये देखो कि हाँ जी किन किन सेलेक्टिव टॉपिक्स में से क्वेश्चन आए हुए हैं, मैं सिर्फ उन्हीं को कर लूँ, ठीक है ना। और हमारे पास में अगर आप अभिपीडिया की मैं बात करती हूँ तो आप जब पोर्टल पे जाओगे तो वहाँ पे हमारे पास मॉड्यूल कोर्सेज के लिए माइक्रो कोर्सेज अवेलेबल है, छोटे छोटे कोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है। तो उसके अंदर आप पर्टिकुलर टॉपिक ले सकते हो। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है किसी पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर, then you can take video course as well as the MCQs. अगर आपको टॉपिक की अवेयरनेस है बट प्रैक्टिस क्वेश्चंस चाहिए विद डिस्क्रिप्शन, तो उस केस के अंदर आप ओनली एमसीक्यूज ले सकते हो। ओके, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है आप कमेंट भी कर सकते हो कि हाँ जी मैडम प्रॉब्लम है माइक्रो कोर्सेज के अंदर। ओके, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। क्या है, for which period was the natural growth rate maximum? किसके अंदर मैक्सिमम है? क्या करना है आपने, यहाँ पे ईयर गिवन है आपके पास 1911 to 1921, birth rate is 48.1 and death rate is 35.5। तो ग्रोथ रेट क्या हो जाएगा, दोनों का डिफरेंस फाइंड आउट करेंगे, ग्रोथ रेट आ जाएगा। तो आप यहाँ से देख रहे हो आप कि जो पहला है तो यहाँ पे अपने पास में ये आ जाएगा 11 से 5 गया 6, दिस इज 12.6। ओके, सेकंड के अंदर देखिए आप, ये हो जाएगा आपके पास में हाँ जी 19.9, uh, this is 14, okay, this is 12.5, okay, yes, ये हो जाएगा आपके पास में 9, ये हो गया आपके पास में 11 से 9 गया 2, और ये हो गया आपके पास में अगेन 11 से 8 गया 3, यस, तो यहाँ से आप देख सकते हो कि जो ग्रोथ रेट है वो आपके पास मैक्सिमम किसके आ रहे हैं, 1971 से 1999। हाँ जी, यहाँ पे आ, ये बच्चे, हाँ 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 एक सेकेंड, यहाँ पे क्या है आपके पास में 81 है, ये गलती से 98 आ रहा है, ठीक है ना। अगर हम देखें तो ग्रोथ रेट बाद की जे रख रखे हैं ना यहाँ पे, तो आप ये वाला ले सकते हो, ठीक है। हाँ जी, तो क्या आ जाएगा आपके पास में, जो ऑप्शन है, ऑप्शन यहाँ पे आपके पास गिवन क्या है, nineteen eighty, sorry, nineteen, ninety eight given है, ठीक है, और यहाँ पे आपके पास में क्या है 81, तो क्या आ जाएगा आपके पास, डी आंसर आ जाएगा। Clear? I think this may be the typing issue. ये तो बेटा अपने पास में स्क्रीनशॉट ही लिया हुआ है पेपर का, ठीक है। This may be the typing issue, तो ये अपने पास में ऑप्शन है, this will be the correct. Means के ऑप्शन क्या आएगी आपकी 1971 टू 1998। ओके, 1998 आ जाता है, 81 आ जाता है, इट डजेंट मैटर, ठीक है। बट यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो ग्रोथ रेट है वो इसकी सबसे ज़्यादा है। अगर वैसे, हाँ जी, एक और बात मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे जो वैल्यूज़ हैं, ये वैल्यूज़ तो वैसे ही हमारे पास में डायरेक्ट आपका आंसर ही आ रहा है, बट अगर मान लो ग्रोथ रेट की अगर हम बात करेंगे तो रेट के अंदर क्या करोगे आप, हाँ जी, this birth rate minus death rate divided by birth rate करोगे, ठीक है ना। तो अगर हम बर्थ रेट से डिवाइड करते तो भी उस केस के अंदर भी यही आपके पास में मैक्सिमम आएगा, क्योंकि मिनिमम वैल्यू है 37.1। अगर हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं, ठीक है, तो ये मिनिमम है। अगर हम करते हैं 22.2 बाई 41.1, ठीक है, और यहाँ पे आपके पास में ये है आपके पास में 22.3 बाई 37.1, तो ज़्यादा किस में आएगा, जब जिससे हम कम वैल्यू से डिवाइड करेंगे, है ना, तो यहाँ पे 37.1 से जब आप डिवाइड करोगे तो वैल्यू ज़्यादा आएगी, कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। तो नेचुरल ग्रोथ रेट जो मैक्सिमम है वो कब आ जाएगी आपकी इसके अंदर। क्लियर? हाँ जी, किसी को कोई भी डाउट, अगर कोई डाउट है you can comment in the comment section. It was all for today, we will meet in the next class with new topic. Okay, thank you so much.